बायोब्लास्ट में आपका स्वागत है। आज के लेक्चर में हम पढ़ने वाले हैं ग्रोथ मॉडल्स के ऊपर को, जो नेचर में किसी भी ऑर्गेनिज्म का जो ग्रोथ पैटर्न होता है, ठीक है, तो उसमें दो तरीके से ग्रोथ होती है, ठीक है, एक एक्सपोनेंशियल ग्रोथ होता है और एक Logistic Growth होता है। तो लास्ट लेक्चर में हमने एक्सपोनेंशियल ग्रोथ को समझा था, इसमें हम आपको रिकैप करवाएंगे। और दूसरा जो ग्रोथ मॉडल्स है, Logistic Growth Model है, उस मॉडल को हम अच्छे से समझेंगे, ठीक है। तो ये टॉपिक है एक्चुअली में Ecology के अंदर, जो हमारा इन्वायरमेंट वाला सेक्शन या Ecology वाला सेक्शन है, इसके अंदर में हम पढ़ रहे हैं Organisms, Organisms plus and या एंड Population, ठीक है। तो इसमें हमने बहुत सारे पैरामीटर Population और चीज़ों के लिए कि क्या होता है, क्या एट्रीब्यूट्स होते हैं, ठीक है, कैसे पैटर्न होता है, कैसे साइज बढ़ेगा, क्या घटेगा। अभी हम मॉडल्स पढ़ रहे हैं। तो एक मॉडल हमने पढ़ा था एक्सपोनेंशियल मॉडल, और आई होप कि आप पीछे का लेक्चर जो है ना उसको फॉलो कर रहे हैं। नहीं फॉलो कर रहे हैं तो please do follow. Do follow का मतलब do, do watch the lecture, और अगर सब्सक्राइब और शेयर कर सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है भाई, वो इंसेंटिव होगा मेरे लिए। लेकिन ये आप ही जैसे एक बच्चे ने हमको सजेस्ट किया था कि छोटा-छोटा वीडियो थोड़ा बनाएंगे तो बच्चे जो है ज़्यादा प्रीफर करेंगे। तो मैं देखिए कोशिश कर रहा हूँ तीस मिनट के अंदर रखने की। इससे छोटा बनाना थोड़ा मुश्किल है, हम स्पीड बढ़ा के थोड़ी सी छोटा कर सकते हैं, लेकिन इससे छोटा करने में क्या हम समझा ही नहीं पाएंगे ढंग से कुछ। अब खाली ऐसे बोल दें और आप उसको देख लें तो फिर कोई मीनिंग नहीं है ना। तो ग्रोथ मॉडल्स, ठीक है, ये मॉडल हम जैसे बनाते हैं ना कि भाई हम कोई भी मॉडल डेवलप करते हैं तो वो एक हमने मॉडल बना दिया कि भाई ये ऐसा मॉडल है, ये प्रॉपर वाटर को फिल्टर करेगा, ठीक है, ये प्रॉपर वाटर को फिल्टर करेगा और यहाँ से जो वाटर निकलेगा, मान लीजिए यहाँ पे गंदा वाटर है, ठीक है, तो यहाँ पे हमको प्योर वाटर बाहर निकलेगा अगर इधर से हम डालते हैं। तो ये मॉडल है। अब इस मॉडल को, ठीक है, हम लार्ज स्केल पे क्या करते हैं, इम्प्लीमेंट करते हैं। अगर सही तरीके से काम करेगा तो फिर ये मॉडल सही में है, रेडी हो जाएगा। ऐसे ये मॉडल है। तो इसमें दो टाइप के मॉडल है और स्टडी के बाद हमको पता चला कि भाई नेचर में जो है ना ये एक्सपोनेंशियल वाला मॉडल जो है एग्जिस्ट नहीं करता है नॉर्मली। लैब की कंडीशन में हो सकता है लेकिन नेचर में नहीं एग्जिस्ट करेगा। नेचर में क्योंकि बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं, तो जो यहाँ पे बोला है ना कि अनलिमिटेड रिसोर्सेज होने चाहिए, अनलिमिटेड, ठीक है, अनलिमिटेड जो कंडीशन है ना यहाँ पे रिसोर्स के लिए, यही कंडीशन जो है ना फुलफिल नहीं होगी। अरे रिसोर्स अनलिमिटेड का मतलब लाइट अनलिमिटेड, चलो ठीक है ये अनलिमिटेड हो गई, लेकिन कंस्टेंट हो सकता है यहाँ पर भी। वाटर कैसे अनलिमिटेड हो जाएगा? वाटर अनलिमिटेड नहीं है, गलत फहमी नहीं है। फूड कैसे अनलिमिटेड हो जाएगा? स्पेस कैसे अनलिमिटेड हो जाएगा?
बताइए। स्पेस कहाँ से? कंपटीशन आपको लगता है कोई कंपटीशन ही नहीं रहेगा नेचर में? नेचर में पॉसिबल है कि जीरो कंपटीशन हो? ना बाबा, होना ही है सब। तो एक्सपोनेंशियल जो ग्रोथ मॉडल है यहीं पे फेल हो गया। तो ये वाला पैटर्न हमको याद रखना है कि D N by D T is equal to R N होता है, या और आर क्या है यहाँ पे, बी माइनस डी है, ठीक है, बी माइनस डी, क्लियर है। और इसको हम लॉगरिथमिक स्केल पे अगर बात करते हैं तो क्या होता है, एन टी, टी टाइम पे Population डेंसिटी, Population साइज क्या होता है, N zero e power R T, ये भी याद रखना है। आर की वैल्यू भी ध्यान रखनी है और ये ग्राफ भी ध्यान रखना है। D N by D T का ये वाला ग्राफ बनता है, इसको हम क्या बोलते हैं, जे शेप ग्राफ बोलते हैं। अब आते हैं दूसरे मॉडल पे। ये, ये मॉडल जो है ना, ये एग्जिस्ट नहीं करता है नेचर में, इस बात को ध्यान रखिएगा। एक्सपोनेंशियल ग्रोथ मॉडल ये does not exist in the nature, does not exist in nature, ये नहीं कर सकता है, पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि जितने फैक्टर्स अफेक्ट करते हैं ग्रोथ को ना, वो फैक्टर मतलब अनलिमिटेड नहीं है, ठीक है, समझ में आया? ओके, यहाँ पे देखिए ये दिया हुआ है ना कि इनेट का मतलब समझ रहे हैं ना, इनेट पोटेंशियल का मतलब समझिए, इनेट पोटेंशियल का मतलब क्या होता है कि एक सेकेंड का है, इसे होने लग रहा है भाई, इनेट, ये इनेट पोटेंशियल का मतलब आप समझिए किसी भी स्पीसीज का जो पोटेंशियल है, full potential to grow in size, size का मतलब नंबर की बात हम कर रहे हैं, क्लियर है? ओके, अब आते हैं, अब आते हैं दूसरे पे। ये आपको पढ़ना है ऐसे, ठीक है, ये आपको पढ़ना है, ठीक है, ये आपको कहानी दी हुई है, ये आप पढ़िएगा, ये हम नहीं समझाने वाले हैं, डोंट, हमने जो समझाना तो समझा दिया है। तो दूसरा मॉडल जो है वो क्या है, लॉजिस्टिक। यहाँ देखिए टर्म या जिन नेम में ही टर्म दिया हुआ है ना, ये लॉजिस्टिक मतलब ये लॉजिकल है, आप ध्यान रखिएगा क्या है ये, लॉजिकल है। लॉजिकल क्यों? क्योंकि जो हमने फैक्टर्स बताए हैं या जो फैक्टर्स आपको पता है, रिस्पॉन्सिबल फैक्टर्स, ठीक है, फॉर एनी स्पीसीज, ठीक है, to grow, to grow in size, ठीक है, या ग्रो इन डेंसिटी, इसके लिए जो फैक्टर रिस्पॉन्सिबल है, क्या ये फैक्टर्स अनलिमिटेड हैं? अनलिमिटेड हैं? क्वेश्चन ये है, नहीं, अनलिमिटेड नहीं है। तो नेचर में रिसोर्सेज जो है, रिसोर्सेज जो है लिमिटेड है, ठीक है, ये है कहानी। और जब लिमिट है तो अगर मान लीजिए ऐसे ग्रोथ हो रहा है तो एक टाइम के बाद जो है ना ग्रोथ रुकेगा, और ग्रोथ रुकेगा तो फिर कैसे हो जाएगा, ऐसे हो जाएगा। तो एग्जैक्टली ये जो जे शेप में चल रहा था ना, जे शेप कर्व बनेगा ही नहीं बनेगा, कभी नहीं बनेगा। क्यों? क्योंकि एक टाइम ऐसा आएगा कि आपको स्पेस कम हो जाएगा, फूड कम हो जाएगा, या कंपटीशन बहुत ज़्यादा हो जाएगा, क्लाइमेट की वजह से आपकी Population डिक्लाइन कर जाएगी, बहुत सारे फैक्टर्स होंगे जो इन्वायरमेंटल फैक्टर्स हैं वो यहाँ पे काम करेंगे। तो Logistic Growth जो मॉडल है वो क्या बताता है कि एक टाइम के बाद मतलब स्पेस क्रंच हो सकता है, फूड क्रंच हो सकता है, एनीथिंग जो भी इन्वायरमेंटल फैक्टर्स हैं जो कि Population साइज के लिए रिस्पॉन्सिबल हो सकते हैं, वो लिमिटेशन क्रिएट कर सकते हैं Population की ग्रोथ के लिए, ठीक है। और वही लिमिटेशन जो होता है इसी को हम क्या बोलते हैं, उस पर्टिकुलर हैबिटेट की Carrying Capacity. जैसे हम बात करते हैं ना अर्थ के लिए, ठीक है, तो ये क्या है, Carrying Capacity, ठीक है। Carrying Capacity, जैसे एक थैला आप लेते हैं ना, प्लास्टिक का थैला है, तो उस पर लिखा होता है कि थैला दो केजी का है, पाँच केजी का है, दस केजी का है, उस पर लिखा होता है। आप वेट कोई भी चीज़ के लिए, जैसे कुर्सी होता है ना, अब कुर्सी पे बैठने और या कुर्सी कैपेसिटी कितनी है आपको पता रहती है, ठीक है। तो मान लीजिए दो किलो का थैला है, प्लास्टिक थैला ले लीजिए, अब आप उसमें पाँच किलो का वेट भर के ऐसे लटका के ले जा रहे हैं, तो इसके टूटने के इसके टूटने के चांसेस कितने होंगे बताइए, ब्रेक होने के चांसेस कितने होंगे? बहुत हाई, बहुत हाई चांस होगा कि ये थैला ब्रेक हो जाएगा। और दो किलो की जगह अगर दस किलो भर दिया तब तो हंड्रेड परसेंट ब्रेक होगा। समझ रहे हैं कि नहीं? दस किलो की कैपेसिटी है, उसमें दो किलो, तीन किलो, चार किलो लेके चल रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है। जब तक ये कैपेसिटी पे पहुंच नहीं रहा है तब तक कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन कैपेसिटी पे अगर पहुंच गया, उससे ऊपर जाएगा तो रिसोर्स इसको क्या करेगा, लिमिट कर देगा। अब यहाँ थैला टूट जाएगा तो अगली बार आप करेंगे क्या, नहीं करेंगे। तो ये तो थैले की बात हो गई। ऐसे ही नेचर में है। नेचर में मान लीजिए कि फूड की अवेलेबिलिटी, फूड की अवेलेबिलिटी आपको समझा रहे हैं, ग्राफ ही समझा रहे हैं, टेंशन ना को, ठीक है। आपके नेचर में मान लीजिए फूड कितने नंबर के लिए अवेलेबल है, मान लीजिए सौ नंबर के लिए। यहाँ पे एक एक्स स्पीसीज की Population है, उसका नंबर कितना सौ है, मतलब इसके लिए फूड जो है अवेलेबल है। लेकिन अगर यही Population 110 हो गई तो इसके लिए फूड क्रंच हो जाएगा। क्या हो जाएगा, फूड की कमी होनी शुरू हो जाएगी। समझ रहे हैं कि नहीं, फूड की कमी होनी शुरू हो जाएगी क्योंकि फूड यहाँ पे क्या है, लिमिटेड है।
क्लियर है? अब 110 हो गया ना, तो अब भाई पैदा तो हो गए हम बच्चे, लेकिन फूड कितने के लिए है, 100 के लिए। तो इसमें से ना over the period of time, कुछ टाइम के बाद जो कुछ Population मरेंगी, तो इसमें से Population मरते मरते पता चला कि 15 Population मर गई, तो बची कितनी, 95 बची। तो अब फिर से 5 का गैप हो गया ना, तो फिर से Population ग्रो होगी, फिर से 105 पहुंच गई मान लीजिए, ठीक है। फिर से Carrying Capacity कितने की थी, 100 की ही है ये, फिर से ये ऊपर चला गया, फिर मर के पता चला कि मरते मरते नीचे 98 आ गई। तो यही ये कभी 107 हो गई, कभी 110 होगी, कभी 115 हो जाएगी, कभी 98, कभी 95, कभी 90। तो ये ना इसी Carrying Capacity की जो लाइन है इसी के ऊपर नीचे ऊपर नीचे घूमती रहेगी। तो रियल में, रियल में जब हम Carrying Capacity का कॉन्सेप्ट अप्लाई करते हैं और ग्राफ जो है प्लॉट करते हैं किसी भी Population के लिए टाइम टी में कि आफ्टर टाइम टी इसका Population क्या होगा या ग्राफ पैटर्न कैसा होगा, तो ये ग्राफ पैटर्न एग्जैक्टली ऐसे नहीं रहता है। ये ग्राफ पैटर्न ऐसे होता है, ऐसे जा रहा है। एक सेकेंड, हम इसके कलर को चेंज कर लेते हैं, ठीक है। ये ग्राफ ऐसे जा रहा है, ठीक है, यहाँ गया, ये Carrying Capacity आ रही है ना, तो ये ग्राफ ऐसे नहीं कि तुरंत रुक जाएगा देखते ही, नो भाई, ये गाड़ी नहीं है कि ब्रेक लगा लिया हमने। यहाँ Population पैदा हो गई तो ऊपर तो जाएगी ना, तो यहाँ यहाँ गई, फिर डिक्लाइन हुआ, फिर नीचे आया, फिर वो नीचे, फिर ऊपर, ऐसे चलता रहेगा। रियल में ग्राफ जो होता है ऐसे चलेगा और ये Carrying Capacity की लाइन है, समझ रहे हैं ना। ये फ्लक्चुएशन ऐसे ऊपर नीचे Carrying Capacity के होता रहेगा। और Carrying Capacity जो हमने लिखा ना इंग्लिश में Carrying Capacity सीसी, इसको डिनोट किससे करते हैं, के से करते हैं। किससे करते हैं, के से करते हैं, ध्यान रखिएगा। क्लियर हुआ अभी? जैसे अर्थ की एक Carrying Capacity है, हम बोलते हैं ना कि भैया अर्थ अपनी Carrying Capacity को रीच कर गई है, इसीलिए डिजास्टर्स जो आ रहे हैं उसी की वजह से आ रहे हैं। Population साइज जितना उसकी Carrying Capacity है उससे ज़्यादा हो गई है और हो रही है, 8 बिलियन तो हम ऐसे ही पहुंच गए हैं, ठीक है। तो जब हम के का कॉन्सेप्ट अप्लाई कर देते हैं ना, तो ग्राफ का जो पैटर्न हो जाता है वो दूसरा हो जाता है। तो ये Carrying Capacity हमेशा क्या क्या शो करता है, लिमिटेशन शो करता है। क्या करता है, लिमिटेशन शो करता है। कहने का मतलब दूसरा वाला जो ग्राफ बनेगा जिसको हम बोल रहे हैं कौन सा, Logistic Growth Model, ये लॉजिस्टिक है, लॉजिकल है, नेचर में यही वाला ग्रोथ जो है देखने को मिलता है। तो इसको जब आप ध्यान से देखेंगे तो ये देखिए किस टाइप का लेटर बन रहा है अंग्रेजी का, 'S' शेप में। कैसा, एस शेप में, ठीक है। और इसी को क्या बोलते हैं, Sigmoid Curve भी बोलते हैं, Sigmoid, ठीक है। एस shaped curve या Sigmoid Curve किस केस में बन रहा है, Logistic Growth Model के केस में बन रहा है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे Carrying Capacity का कॉन्सेप्ट आ रहा है। Carrying Capacity क्या है? Carrying Capacity है किसी भी हैबिटेट की वो कैपेसिटी, ठीक है, जो वहाँ पे एक पर्टिकुलर साइज का Population क्या करे, Population को सस्टेन या सपोर्ट करा सके। किसी भी हैबिटेट की वो कैपेसिटी जो कि एक पर्टिकुलर साइज के Population को, पर्टिकुलर साइज मतलब हाइट या वेट विड्थ में नहीं, नंबर की बात कर रहे हैं, साइज डेंसिटी कर लीजिए, Population डेंसिटी को क्या करे, सपोर्ट करने में मतलब कंप्लीटली क्या करे, हेल्पफुल रहे। मतलब इतना उसके पास रिसोर्सेस हो कि भाई वो सौ नंबर जो है एलिफेंट का सपोर्ट कर लेगा, बस। इससे ऊपर अगर गया तो फिर ये सस्टेन नहीं कर पाएगा, इससे नीचे गया तो फिर से वो बढ़ेगा। तो इसी Carrying Capacity के ऊपर नीचे जो है ना फ्लक्चुएशन होता रहता है। समझ में आया? अब आते हैं नीचे कि लिखा क्या है इसमें, क्लियर है? ये जो हमने देखा, no population of any species in nature has its disposal unlimited resources, यही मैं बता रहा था। और अनलिमिटेड रिसोर्सेज जो कि परमिट करे एक्सपोनेंशियल ग्रोथ, तो ये नेचर में एग्जिस्ट नहीं करता है। कौन सा एक्सपोनेंशियल ग्रोथ कौन करता है? लॉजिस्टिक। क्यों? क्योंकि जो भी जो भी हैबिटेट होगा उसकी एक पर्टिकुलर कैपेसिटी होगी भाई, ठीक है। उसी कैपेसिटी को हम क्या बोलते हैं? Carrying Capacity. सिंपल सी बात है। So in nature a given habitat has enough resources to support a maximum possible number. Maximum possible क्यों? हमने बोला ना सौ नंबर अगर सपोर्ट कर सकता है तो सौ number is a maximum number. इसके ऊपर गया ना एक सौ दस अगर पहुंच गया तो ये धीरे से एक टाइम आएगा, उसके बाद ये नब्बे पहुंचेगा, पंचानवे पहुंचेगा, नीचे आना है इसको, क्योंकि मैक्सिमम ये सौ कर सकता है। तो एक सौ दस से सीधा सौ आए या पंचानवे से केवल सौ पे जाके रुक जाए, भाई ये कोई आर्टिफिशियल सिस्टम तो है नहीं कि आप बनाते बनाते रोक दिए तुरंत मशीन को, नहीं। ये सिस्टम ऑलरेडी मान लीजिए पंचानवे थे, ये Carrying Capacity के पहले ही पैदा हो गए बच्चे, एक सौ दस पैदा हो गए, मतलब दस एक्स्ट्रा हो गए हैं, पंद्रह एक्स्ट्रा हो गए हैं, ठीक है। तो ये तो ग्रो करेंगे तो इसके ऊपर जाएंगे ना, फिर जब इनको कमी होगी रिसोर्स की तो ये मरना शुरू होंगे, इनकी वाइबिलिटी को, वाइबिलिटी या इनकी फिटनेस जो है अफेक्ट होगी। तो अफेक्ट किसके ऊपर हो रहा है? फिटनेस के ऊपर। फिटनेस जो इनकी रिप्रोडक्टिव फिटनेस है ना, अफेक्ट इसके ऊपर हो रहा है, इनका खुद का सर्वाइवल और रिप्रोडक्टिव फिटनेस। क्लियर है?
क्लियर है कि नहीं? Yes, it should be clear, very clear. और इसकी स्टडी किया था किसने? ये दो लोगों ने किया था, इसको बोलते हैं Verhulst Pearl logistic growth curve. तो ये आपको नाम भी ध्यान रखना है, ठीक है। A population growing in a habitat with limited resources show initial a lag phase, ठीक है, followed by a phase of acceleration, जिसको हम क्या बोलते हैं, लॉग फेज बोलते हैं। अभी हम बताएंगे। तो पहला फेज इसमें जो होता है, अगर हम यहाँ पे ग्राफ प्लॉट करें, आपको बता दें ऐसे, ठीक है, तो ये एन है Population साइज या डेंसिटी, और ये टाइम टी है। ऐसे मान लीजिए इनिशियल Population कुछ भी रही थोड़ी सी, तो यहाँ से Population ऐसे मतलब स्टार्ट हुई और फिर एक्सेलरेट की और फिर जाके यहाँ पे ऐसे क्या हो गई, फिर से स्टीडी फेज में, स्टीडी मोड में आ गई, ठीक है। तो स्टीडी मोड में आना ही क्या है, मतलब इसका मतलब ये Carrying Capacity को पहुंच गया है अपने, ठीक है। ये हमने Carrying Capacity की लाइन रखी है, ठीक है। रियल में, रियल में ये क्रॉस करेगा, ऐसे चलता है, ऐसे चलेगा, ऐसे ऐसे चलेगा, ठीक है, रियल में ऐसे होगा। तो ये वाला जो फेज है ना, पहला फेज, ये लैग फेज है, और दूसरा फेज यहाँ से यहाँ तक जो है ये लॉग फेज है, और ये तीसरा फेज है, इसको हम क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं स्टीडी फेज, स्टीडी फेज या एसिम्प्टोट, एसिम्प्टोट तो याद रखिएगा, ठीक है, एसिम्प्टोट। अब यहाँ पे क्या हो गया, Population जो है स्टेबलाइज हो गई है कि भाई इसी के इर्द गिर्द जो है Population जो है ये घूमती रहेगी, ठीक है। यही सिग्मॉइड है। तो इसमें ये भी ध्यान रखना है, तीनों फेज का नाम याद रखना है। तो लॉग फेज जो होता है इसमें Population साइज बहुत तेज़ी से ग्रो करती है, इसीलिए इस फेज को और क्या बोलते हैं, एक्सेलरेशन फेज भी बोलते हैं, जिसमें Population साइज जो है ना बहुत तेज़ी से ग्रो कर रही है। लॉग फेज क्या, लैग फेज क्या होता है, बहुत स्लो ग्रोथ होती है। स्लो ग्रोथ का मतलब क्या है, अगर कोई भी इन्वायरमेंटल कंडीशन फेवरेबल है ना, तो यहाँ पे जो ऑर्गेनिज्म है ये पहले ना अपने को एडाप्ट करता है उस पर्टिकुलर इन्वायरमेंट में, उस पर्टिकुलर सिचुएशन में, उस पर्टिकुलर हैबिटेट में ना एडाप्टेशन का प्रोसेस चल रहा है। जैसे मान लीजिए इसका बहुत ही बेसिक सा एग्जांपल हम बताते हैं, एक पेट्री डिश ले लीजिए, आपने इसमें न्यूट्रिएंट मीडिया डाल दिया है, ठीक है, न्यूट्रिएंट मीडिया आपका पड़ा हुआ है इसमें, क्लियर है कि नहीं, न्यूट्रिएंट मीडिया पड़ा हुआ है, आपने इसमें प्लेटिंग कर दी, आपने इसमें प्लेटिंग कर दी कि मान लीजिए आपने ऐसे ऐसे स्ट्रिकिंग कर दी बैक्टीरिया की। स्ट्रिकिंग करने के बाद आप सोचिए जैसे ही स्ट्रिकिंग कर रहे हैं तुरंत ही ये ग्रो कर जाए तो नहीं ना, बैक्टीरिया है तो थोड़ा सा टाइम लेता है, दस मिनट लेता है, लेकिन लेता है डिवाइड करने के लिए। अगर कोई और ऑर्गेनिज्म हो, फंजाई हो, तो थोड़ा और टाइम लेगा। तो स्ट्रिकिंग करते ही तुरंत ग्रोथ नहीं होता है, पहले इस कंडीशन में ये एडाप्ट करेगा अपने आप को, एडाप्टेशन के बाद जब एडाप्ट कर लिया तब वो फिर क्या करेगा, ग्रोथ करना शुरू करेगा। तो जो ये एडाप्टेशन का टाइम है ना, एडाप्टेशन का टाइम, इसमें ग्रोथ बहुत स्लो होती है, बहुत स्लो होती है। इसी ग्रोथ फेज को क्या बोलते हैं हम, लैग फेज बोलते हैं। समझ रहे हैं कि नहीं, लैग फेज बोलते हैं। तो याद रहेगा, नाम याद रखिएगा, Verhulst Pearl logistic growth model, ठीक है। और यहाँ पे Carrying Capacity का कॉन्सेप्ट आता है। Carrying Capacity का मतलब क्या है ये हमने बता दिया अच्छे से कि Carrying Capacity का मतलब क्या होता है, किसी भी, किसी भी हैबिटेट की वो कैपेसिटी जो एक मैक्सिमम नंबर ऑफ Population को सपोर्ट कर सके, ठीक है, वो फिक्स होगा। नेचर ने लिखा नहीं कि भैया हम सौ को ही सपोर्ट करेंगे, हम पचास को ही करेंगे, हम पाँच हज़ार को करेंगे। वो हमको या हम Population साइज को देख के पता कर सकते हैं कि भाई इसकी कैपेसिटी इतनी ही है। हम देख रहे हैं कि मतलब कोई भी पहले हम इनिशियल इसकी स्टडी कैसे करते हैं, मान लो हमने किसी प-, देखो ये भाग जा रहा है, इसको पता नहीं चाहिए होता है ना, ओके। किसी भी जगह पे मान लो कि Population हम काउंट कर रहे हैं कि भाई यहाँ पे हमने दस, ठीक है, दस एलिफेंट को छोड़ दिया कहीं पे, ठीक है, किसी फॉरेस्ट एरिया में नए जगह पे दस को छोड़ दिया, दस से बढ़ता बढ़ता पहले एलिफेंट बीस पहुंचा, बीस से बढ़ के चालीस पहुंचा, चालीस से पहुंच के पचास पहुंचा, पचास से अस्सी हो गया, ठीक है। अस्सी के बाद हम देख रहे हैं दस साल हो गया, बीस साल हो गया, ये Population कभी सौ हो रहा है, फिर से नब्बे हो जा रहा है, फिर से अस्सी हो जा रहा है, बस इसी के इर्द गिर्द घूम रहा है। इसका मतलब समझ रहे हैं, इसका मतलब जो Carrying Capacity है इसी के आसपास है, कभी ये इसी के नीचे हो रहा है, कभी इसी के ऊपर हो रहा है। ऐसे ही हम डिफरेंट हैबिटेट की ना स्टडी करते हैं कि वो एक Population मैक्सिमम जो साइज पे पहुंच चुका है उसके कितना ऊपर और नीचे जा रहा है, तो बीच की एक लाइन हम ड्रॉ करते हैं, अप्रॉक्स लाइन, और बता देते हैं कि भाई यही इसका Carrying Capacity है, इससे ज़्यादा Population यहाँ सस्टेन नहीं कर पाएगा। क्लियर है? तो Carrying Capacity का जब कॉन्सेप्ट आता है तो जो D N by D T होता है ना वो चेंज हो जाता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे अब के फैक्टर भी आ गया, ठीक है, के फैक्टर भी आ गया। तो के क्या है? Carrying Capacity है। तो D N by D T is equal to R N किसके केस में था? D N by D T is equal to R N, D N by D T is equal to R N normal या, एक्सपोनेंशियल ग्रोथ कर्व में था। अब यहाँ पे Carrying Capacity का कॉन्सेप्ट आ गया तो D N by D T change हो जाएगा। किससे चेंज हो जाएगा? Carrying Capacity ऐड हो गया। तो देख रहे हैं ना यहाँ पे, तो एन की वैल्यू में क्या हो गया, Carrying Capacity का कॉन्सेप्ट आ गया। ये देखिए हमारा जो पैड है ना ये कभी-कभी जो है हमको धोखा दे रहा है, हमको लग रहा है अब ये पुराना हो गया है इसलिए, ठीक है। तो Carrying Capacity, तो इसमें कुछ खास करना नहीं है, थोड़ा सा ध्यान रखिएगा।
K minus N by K. इसको दूसरे तरीके से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, कैसे, D N by D T is equal to R N, पूछा है भाई क्वेश्चन, ठीक है, one minus N by K. तो ये दोनों सही हैं, ध्यान रखिएगा। अरे इसी में के को बाहर निकाल लीजिए, मतलब नीचे कर दीजिए, तो के इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो के वन के वन जा K minus N by K overall हो जाएगा, या one minus K one minus N by K. तो ये दोनों सही हैं, ठीक है। और ये दोनों ही किसके लिए हैं, ये दोनों ही Logistic Growth Models हैं, Logistic Growth Models. क्लियर है कि नहीं? I think it's clear now. Clear है? तो दोनों ग्रोथ मॉडल्स को हमने अच्छे से समझा है, और please do understand, do watch the video completely. और इसमें कोई भी दिक्कत है ना तो इसको समझिए, ठीक है। कोई भी दिक्कत है तो समझिए, क्योंकि ये सब क्वेश्चन पूछता है। हमने भी क्वेश्चन बनाया है, क्वेश्चन जब दे देते हैं कुछ चेंज करके तो गड़बड़ हो जाता है। तो ध्यान क्या रखना है, एक तो ध्यान रखना है इस फार्मूले को, और इस केस में, इस केस में जो ग्राफ बनेगा कैसा बनेगा ये हमने बताया है, कैसा एस शेप में बनेगा। एस शेप ग्राफ को बोलते क्या है, सिग्मॉइड ग्राफ बोलते हैं। क्लियर है कि नहीं? एस शेप ग्राफ को क्या बोलते हैं, सिग्मॉइड ग्राफ को बोलते हैं, ठीक है। आर वही है, intrinsic rate of natural increase है, और के क्या है, Carrying Capacity है, और एन क्या है, Population डेंसिटी और Population साइज है। क्वेश्चन कुछ भी आ सकता है, लेकिन यहाँ पे आपके लिए बहुत डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं बनाएगा। हालांकि इसमें बहुत सारे एस्पेक्ट होते हैं, ठीक है, हम उतना डिटेल में अभी जा नहीं रहे हैं। क्लियर है ना? यहाँ पे इंट्रा स्पेसिफिक इंटर स्पेसिफिक जब कंपटीशन होता है तब वहाँ पे ये कैसे चेंज हो रहा है, कैसे एक दूसरे को स्पीसीज अफेक्ट कर रही है, उसके बेसिस पे भी हम मॉडल पढ़ते हैं, ठीक है। उसको हम लोटका वोल्टेरा मॉडल पढ़ते हैं, ठीक है। ये आपको नहीं पढ़ना है, लेकिन हम बता रहे हैं ऐसे नाम बस, लोटका वोल्टेरा मॉडल। तो जब इंट्रा स्पेसिफिक या इंटर स्पेसिफिक इंटरेक्शन होता है ना, उस केस में ये Carrying Capacity कैसे अफेक्ट होती है एक स्पीसीज का दूसरे स्पीसीज पे जो रियल में इम्पैक्ट हम देखते हैं नेचर में, वो कैसे होता है, उसको हम पढ़ते हैं इस मॉडल के थ्रू। तो ये आपके लिए नहीं है, ये एमएससी या ग्रेजुएशन वालों के लिए है। So do not worry about that. कहीं नाम भी आए तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। हाँ, अगर आपको पढ़ना ही है तो आप मुझे बता दीजिएगा, ठीक है, मैं बता दूंगा आपको। तो आज के लेक्चर में यहीं चलते हैं, यहीं फिनिश करते हैं, इसको आप पढ़िएगा। अगला लेक्चर देखिए लाइफ हिस्ट्री वेरिएशन का होगा, ठीक है, इसमें कुछ नहीं है, लाइफ हिस्ट्री वेरिएशन बहुत ही बेसिक सी चीज़ है। अगला लेक्चर क्या है, इसी में हम इसको बता देते हैं, दो मिनट का टॉपिक है कि जितने भी आप नंबर ऑफ स्पीसीज देखते हैं, जितने भी नंबर का मतलब डिफरेंट टाइप्स की स्पीसीज, कुत्ता बिल्ली इंसेक्ट हो गया, डॉग हो गया, टाइगर हो गया, एलिफेंट हो गया, ठीक है, सबका लाइफ हिस्ट्री वेरिएशन जो है अलग अलग होता है। देखिए एलिफेंट की Population बढ़ाने के लिए बड़ा इफेक्ट, मतलब आ, कहते हैं ना कि बहुत मेहनत करनी पड़ती है, समझ रहे हैं कि नहीं। लेकिन यहीं पे देखिए डॉग की Population देखिए बढ़े जा रहा है, बढ़े जा रहा है, कोई फ़र्क ही नहीं पड़ रहा है।
तो ऐसे ही इनका जो लाइफ हिस्ट्री वेरिएशन है वो अलग है, इनका लाइफ हिस्ट्री वेरिएशन अलग है। ये एक बार में आठ से दस बच्चे भी पैदा कर सकती हैं, ये एक बार में एक, ठीक है। इनका जेस्टेशन पीरियड 24 मंथ का है। इनका जेस्टेशन पीरियड देखिए जैसे बकरियों की तरह होता है, तीन से चार महीने हो गया भाई, कहानी ख़त्म, सीजन आएगा ब्रीडिंग सीजन, पैदा करके खाली थोक के भाव में, समझ रहे हैं ना। तो इसमें एक होगा तो इनका सर्वाइवल रेट बहुत हाई होता है, सर्वाइवल रेट बहुत हाई। इनका सर्वाइवल रेट क्या होता है, पुअर होता है, पुअर होता है, इसलिए आठ से दस में से एक या दो बचते हैं केवल। यहाँ पे एक है तो हाई है और ये बचा रहेगा। ह्यूमन के लिए आदमियों का देख लीजिए, इस समय सर्वाइवल रेट बहुत है, इसीलिए आप एक बच्चे पे या सिंगल चाइल्ड पे डिपेंडेंट है। नहीं, एक टाइम था ऐसा कि आप आदमी भी पाँच से दस बच्चे पैदा करता था, क्यों? क्योंकि हेल्थ, हमारा हेल्थ कंडीशन, हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत पुअर था, तो कभी भी किसी भी स्टेज पे डिजीज होती थी और बच्चा मर जाता था, तो एक या दो बच्चे ही लास्ट में बचते थे, और जिनके पूरे के पूरे सर्वाइव कर गए उनकी पूरी फैमिली बढ़ जाती थी। इसी को लाइफ हिस्ट्री वेरिएशन करते हैं। और एक नेचुरल कंडीशन भी इसकी होती है। नेचर की बात हम कर रहे हैं ना, हम आदमी और इसकी तो बात कर नहीं रहे। नेचर में क्या है ना कि बहुत सारे ऑर्गेनिज्म है, तो सबसे मेन फैक्टर यही है कि भाई इनकी वायबिलिटी कितनी है, वायबिलिटी कितनी है। वायबिलिटी के बेसिस पे जो स्पीसीज है ना उसकी खुद की कैपेसिटी होती है कि जो नंबर ऑफ ऑफस्प्रिंग्स हो, नंबर ऑफ चाइल्ड हो ना, वो बहुत ज़्यादा हो, बहुत ज़्यादा हो और स्मॉल साइज के हो। कभी भी जिनमें नंबर ऑफ साइज बहुत ज़्यादा होगा, नंबर ऑफ जो ऑफ स्प्रिंग्स होंगे बहुत ज़्यादा होंगे ना, तो उनके इंडिविजुअल का साइज जो पैदा होने पे होगा वो बहुत छोटा होगा। जैसे यहाँ पे एग्जांपल दिया हुआ है, some produce large number of small sized offspring, जैसे ओएस्टर्स हो गया, पेलाजिक फिशेस हो गई। फिशेस देखिए थोक के भाव में निकलती हैं, इंसेक्ट हो गए या फ्रॉग हो गया, देखिए थोक के भाव में लार्वा निकलते हैं। क्या सारे लार्वा सर्वाइव करते हैं? नहीं भाई, अगर उतना करे तब तो फिर किसी चीज़ का नंबर डिक्लाइन ही ना हो, इतना बढ़ जाएगा कि मतलब आप प्रॉब्लम हो जाएगी, ठीक है। और कुछ स्पीसीज होती हैं, कुछ स्पीसीज जैसे ह्यूमन हो गया, एलिफेंट हो गया, ऐसे बहुत सारी स्पीसीज हैं जिनका नंबर जो होता है स्मॉल होता है और लार्ज साइज ऑफ स्प्रिंग्स होते हैं। जैसे बर्ड्स भी होते हैं और मैमल्स स्पेशली, समझ रहे हैं कि नहीं। और ये किस लिए है? Which is desirable for maximising the fitness. Fitness का मीनिंग क्या है? फिटनेस का मीनिंग बस है कि इनका जो जनरेशन है ये अपनी जनरेशन को आगे बढ़ा सकते हैं कि नहीं, ये कितने फिट हैं, कितने फिट हैं to survive in that particular habitat. ये तो ये फिटनेस डार्विन के अकॉर्डिंग एक्चुअली में जेनेटिक फिटनेस ही है, ठीक है। जेनेटिक फिटनेस कोई एक्सटर्नल ये मोटा तगड़ा पतला मोटा इससे नहीं है, जेनेटिक फिटनेस है कि भाई इनकी क्या फिटनेस है पर्टिकुलर हैबिटेट में सर्वाइव करने की, वही फिटनेस डिसाइड करती है कि इनका नंबर जो है छोटा होना चाहिए, ठीक है, या नंबर कम और बड़ा होना चाहिए, स्मॉल साइज लार्ज नंबर या लार्ज साइज स्मॉल नंबर।
ठीक है। जैसे हम प्लांट की बात करते हैं, आप देखे होंगे कि जो एयर एयर पॉलिनेटेड या एयर डिस्पर्सल, मतलब जो कहते हैं ना एनिमोकोरी जो होती है, मतलब सीड का डिस्पर्सल एयर के थ्रू जो होता है, या पॉलिनेशन एयर के मीडियम से या वाटर के मीडियम से हो रहा है। सपोज पॉलिनेटिंग एजेंट क्या है, एबायोटिक फैक्टर्स हैं सपोज। तो यहाँ पे क्या होता है ना, इतने सीड हवा में उड़ते हैं ना, इतने सीड उड़ते हैं कि आप लगेगा अरे यार कितना सीड प्रोड्यूस हो रहा है। आप देखिए बहुत सारे प्लांट में जो होते हैं बहुत छोटे छोटे स्मॉल साइज सीड होते हैं, छोटा सा फ्रूट रहेगा उसमें पता चला इतने सीड है ना, पचास ठो सीड, सौ ठो सीड, दो सौ सीड, चार सौ सीड एक फ्रूट में केवल। रीज़न क्या है, क्योंकि सारे सीड की जो वायबिलिटी है ना बहुत पुअर है, बहुत पुअर है। ये जा रहा है हवा के थ्रू, वाटर के थ्रू, इसका इस्टेब्लिशमेंट कहाँ पे हो रहा है, कितना इसका रेट है सर्वाइवल का, बहुत पुअर है, ठीक है। अगर सर्वाइवल बहुत ज़्यादा होगा तो खुद ये अडाप्ट कर लेगा एक टाइम के बाद कि भैया ये नंबर जो है कम प्रोड्यूस करे। क्यों? क्योंकि ऑफ स्प्रिंग्स को प्रोड्यूस करने में, बनाने में जो है ना एनर्जी यूज होती है, तो एनर्जी यूज होती है तो ऑब्वियस सी बात है क्यों एनर्जी वो खर्च करेगा, ज़्यादा एनर्जी क्यों लगाएगा वो, ठीक है। तो एनर्जी हम क्यों लगाते हैं ज़्यादा प्रोड्यूस करने में कि ज़्यादा नंबर प्रोड्यूस हो, क्योंकि सारी स्पीसीज़ का एक मीनिंग होता है कि भाई हमारी खुद की स्पीसीज, जैसे ह्यूमन के लिए कहते हैं ना अपना वंशज, वंशज बढ़ाने की बात करते हैं, ठीक है। तो वैसे ही सारे स्पीसीज़ के लिए है भाई, सब स्पीसीज ये चाहती हैं, चाहे वो पेड़ पौधा हो चाहे जानवर हो, सबको ये रहता है कि भाई हमको अपना अपना स्पीसीज आगे बढ़ाना है, ये सबकी इनहेरेंट कैपेसिटी होती है। आदमी आजकल थोड़ा सा वाइज हो जा रहा है, जो ये देख रहा है कि बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो रही है, इतना पॉपुलेशन हो गया, हमको शादी नहीं करनी, हमको बच्चे नहीं पैदा करने हैं, ये ये एक निशानी है बीइंग अ वाइज पर्सन। लेकिन एनिमल के केस में ऐसा नहीं होता। एनिमल एक्सटिंक्ट, एनिमल इंस्टिंक्ट जो होता है उसमें होता है कि भाई हमको रिप्रोड्यूस करना है, बस। एनिमल इंस्टिंक्ट यही कहता है कि हमको रिप्रोड्यूस करना है किसी भी कीमत पे, बस। रिप्रोड्यूस करके नंबर बढ़ रहा है घट रहा है उससे नहीं मतलब है, लेकिन हमको रिप्रोड्यूस करके इतना नंबर दे देना है कि एक आध तो बचा ही रहे, समझ रहे हैं ना, एक आध तो बचा ही रहे। आप बहुत आसपास अपने देखेंगे डॉग की पॉपुलेशन, डॉग का हम एग्जांपल ले रहे हैं क्योंकि आपको आसपास गली में दिख जाएगा, ठंडी का सीजन आएगा, उनका ब्रीडिंग सीजन, तो आपको गली मोहल्ले में दिख जाएगा कि पता चला।